इस कहानी की शुरुआत मुस्पेलियम प्लेनेट से होती है, जहां थोर जंजीरों में बंधा हुआ था। थोर हमें बताता है कि जब वो पृथ्वी पर था तो उसने एक अच्छे हीरो की तरह दो तीन बार धरती को बचाया और सुकोया की लड़ाई के दो साल बाद कुछ अनंत मणियों की खोज में निकला, लेकिन उसके हाथ कुछ नहीं लगा और फायर डीमन सर्टर ने उसे यहाँ कैद कर लिया। सर्टर थोर से बात करने के लिए उसे पिंजरे से नीचे लटकाता है। थोर उसे बताता है कि मुझे लगा था कि ओडिन यानी कि मेरे पिता ने पाँच हजार साल पहले तुम्हें मार दिया था। तो सर्टर उसे कहता है कि हजारों सालों पहले ओडिन ने मुझे हरा दिया था, लेकिन वो मुझे मार नहीं सका और उसने मेरी शक्ति अनंत अग्नि छीन ली और मुझे यहाँ इस प्लेनेट पर कैद कर दिया। मगर अब ओडिन Asgard में नहीं है, इसीलिए मैं अनंत अग्नि को फिर से हासिल कर लूंगा और जब अनंत अग्नि और मेरा मुकुट फिर से मिलेंगे तो मेरी शक्ति चरम सीमा पर होगी, जिसमें मेरा रूप विशाल हो जाएगा और मैं भविष्यवाणी रैग्नारोक के मुताबिक पूरे Asgard का अंत कर दूंगा और तुम भी मुझे नहीं रोक पाओगे क्योंकि तुम यहाँ कैद हो। थोर उसकी इन बातों से समझ जाता है कि रैग्नारोक भविष्यवाणी को रोकने के लिए उसे सिर्फ सर्टर को मारकर उसका मुकुट उखाड़ना है, इसीलिए वो अपने हैमर Mjolnir को वहाँ बुला लेता है, जिससे वो चेन को तोड़कर आजाद हो जाता है। ये देखकर सर्टर के फायर डीमन थोर पर हमला करने लगते हैं, लेकिन थोर अपने हैमर की मदद से सभी को खत्म करता जाता है। सर्टर ये देखकर थोर पर हमला करने लगता है, लेकिन थोर उसके वार से बचता उसे बहुत मारता है और उसे खत्म करके उसका मुकुट हासिल कर लेता है ताकि वो उस मुकुट को ओडिन की तिजोरी में रख दे और रैग्नारोक भविष्यवाणी कभी सच ना हो। लेकिन तभी सर्टर के सभी फायर डीमन उस पर हमला करने आने लगते हैं, जिससे फायर ड्रैगन भी आजाद हो जाता है। ये देखकर थोर वहां से निकलने लगता है, लेकिन ड्रैगन उसका पीछा नहीं छोड़ता और उसे मारने के लिए उसके पीछे आने लगता है, जिससे थोर हेमडाल को बायफ्रॉस्ट खोलने के लिए आवाज लगाता है, लेकिन हेमडाल कोई रिस्पॉन्स नहीं करता क्योंकि अब हेमडाल की जगह स्कर्ज को बायफ्रॉस्ट ब्रिज का संरक्षक बना दिया गया था, जहां वो तीन लड़कियों को इम्प्रेस करने के लिए उन्हें बायफ्रॉस्ट के फायदे बता रहा होता है कि मैं इस बायफ्रॉस्ट की मदद से नवग्रह का हर एक खजाना हासिल कर सकता हूँ और वो उन्हें वो सारी चीजें दिखाता है जिसे उसने बायफ्रॉस्ट की मदद से चुराई थी। तभी एक लड़की बायफ्रॉस्ट से आ रही थोर की आवाज सुन लेती है, इसीलिए वो स्कर्ज को बताती है कि बायफ्रॉस्ट कुछ बोल रहा है। तो स्कर्ज बायफ्रॉस्ट की तलवार यानी कि ओफन से बायफ्रॉस्ट को एक्टिवेट कर देता है, जिससे जब थोर को फायर ड्रैगन खाने लगता है तो बायफ्रॉस्ट की वजह से थोर ड्रैगन के कटे हुए सर के साथ Asgard पहुंच जाता है, जिसे देखकर वो लड़कियां काफी डर जाती है। थोर स्कर्ज से हेमडाल के बारे में पूछता है, जिस पर स्कर्ज कहता है कि वो एक राजद्रोही था क्योंकि ओडिन ने उस पर काम चोरी का इल्जाम लगाया था, इसीलिए वो यहाँ से कहीं भाग गया और उसे ढूंढना नामुमकिन है क्योंकि हेमडाल सब कुछ देख सकता था। यह सुनकर थोर महल जाने के लिए निकल जाता है, जहाँ वो देखता है कि महल के बाहर लोकी की बहुत बड़ी मूर्ति बनी हुई है। ये देखकर थोर को विश्वास नहीं होता और जब वो अंदर जाता है तो वो देखता है कि वहाँ लोकी की बहादुरी भरी मौत का नाटक चल रहा था।
जिसे ओडिन बहुत ही एंजॉय करते हुए देख रहे थे और सर्टर की खोपड़ी को सिपाही को दे देता है ताकि वो उसे तिजोरी में रख सके। थोर ओडिन को कहता है कि मुझे कुछ दिनों से भयानक सपने आ रहे हैं जिसमें Asgard खत्म हो रहा है। तो ओडिन उसे कहते हैं कि यह तो तुम्हारा एक बुरा सपना है, जिसे थोर समझ जाता है कि लोकी ही ओडिन के बेश में है, इसीलिए वो अपने हैमर को दूर फेंकता है, जिससे लोकी को अपने असली रूप में आना पड़ता है। Asgard की पूरी जनता यह देखकर हैरान हो जाती है। लोकी इस पर गुस्सा होता है कि मैंने तुम्हें एक काम दिया था और तुमने वो भी ठीक से नहीं किया। थोर लोकी से पूछता है कि ओडिन कहाँ है, तो लोकी उसे अर्थ पर एक रिटायरमेंट बिल्डिंग के पास लेकर जाता है, जिसे अब पूरी तरीके से तोड़ दिया गया था। लोकी थोर को कहता है कि मैंने उन्हें यहीं पर छोड़ा था, तो थोर उस पर गुस्सा होता है कि तुमने ऐसा क्यों किया और मैंने तुम्हें मरते देखा था, इसीलिए हमने तुम्हारा मातम मनाया। लेकिन तभी स्ट्रेंज के मैजिक की वजह से लोकी वहाँ से गायब हो जाता है। थोर को कुछ समझ नहीं आता और उसे वहाँ न्यूयॉर्क के पवित्र स्थल का एड्रेस मिलता है। थोर जब वहाँ पहुँचता है तो उसकी मुलाकात डॉक्टर स्ट्रेंज से होती है। स्ट्रेंज थोर को बताते हैं कि मैं उन इंसानों और एलियन की लिस्ट रखता हूँ जो दुनिया के लिए खतरा हो सकते हैं और उस लिस्ट में तुम्हारा भाई लोकी भी शामिल है। तो थोर बताता है कि हर बुरी लिस्ट में होता है, मगर हम उसे अपने पिता ओडिन को ढूँढने के लिए यहाँ लाए थे और जैसे ही हमें ओडिन मिल जाएंगे तो हम यहाँ से चले जाएंगे। तो स्ट्रेंज उसे बताता है कि तुम्हारे पिताजी ने खुद अपना अकेलापन चुना था, मगर मैं तुम्हें उन तक पहुँचा सकता हूँ क्योंकि वो नॉर्वे में है, मगर उसके बाद तुम्हें लोकी को लेकर यहाँ से जाना होगा। तो थोर उसकी बात मान लेता है। तो स्ट्रेंज थोर के बाल की मदद से ओडिन तक जाने का एक पोर्टल खोल देते हैं और लोकी को उसे वापस लौटा देते हैं। लोकी स्ट्रेंज पर गुस्सा होता है कि मैं पिछले आधे घंटे से जादू से गिरता जा रहा हूँ, इसीलिए अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, और स्ट्रेंज पर अटैक करने लगता है। लेकिन स्ट्रेंज पोर्टल से उन्हें ओडिन के पास भेज देते हैं, जहां उन्हें ओडिन नजर आ जाते हैं। ओडिन उन्हें कहते हैं कि मुझे तुम दोनों का इंतजार था और मुझे तुम्हें एक जरूरी बात बतानी है, और उन्हें थोर की बड़ी बहन Hela के बारे में बताते हैं कि वो मौत की देवी है जो पूरे ब्रह्मांड पर कब्जा करना चाहती थी, इसीलिए जब मैंने उसे रोकने की कोशिश की तो उसने मेरी बात नहीं मानी, इसीलिए मैंने उसे कैद कर दिया और उसे उसकी शक्ति Asgard से मिलती है और अगर वो एक बार वहाँ पहुँच गई तो उसे कोई नहीं रोक पाएगा। तो थोर उन्हें कहता है कि हम साथ मिलकर उसे रोक लेंगे, जिस पर ओडिन कहते हैं कि मेरी सासों ने उसे इतने सालों से रोका हुआ था, मगर मैं अब उसे नहीं रोक पाऊंगा क्योंकि मेरा वक्त आ चुका है और तुम्हारी माँ मुझे बुला रही है, इसीलिए जो भी करना है वो तुम्हें ही करना है, मगर तुम इस जगह को याद रखना क्योंकि हमारा घर है। और वो ऊर्जा में बदलकर वहाँ से गायब हो जाते हैं। थोर लोकी पर गुस्सा होता है कि ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, लेकिन तभी ओडिन के मरने की वजह से Hela कैसे आजाद हो जाती है। वो अपने भाई थोर और लोकी को कहती है कि अपनी रानी के आगे सर झुकाओ। इससे थोर को गुस्सा आ जाता है, इसीलिए उस पर Mjolnir से अटैक कर देता है। लेकिन Hela बहुत ज्यादा ताकतवर थी।
इसीलिए वो Mjolnir को पकड़कर उससे पत्थर की तरह तोड़ देती है। थोर को ये देखकर विश्वास नहीं होता तो हेला उसे कहती है कि तुम तो ये भी नहीं जानते कि क्या मुमकिन है और क्या नहीं, और वो उन पर अटैक करने के लिए अपने नेक्रोसोर्ड निकाल लेती है। यह देखकर लोकी काफी डर जाता है और बाइफ्रोस्ट खुलवा लेता है, जिससे थोर और लोकी Asgard की तरफ जाने लगते हैं, लेकिन हेला भी उनके पीछे आ जाती है। थोर और लोकी उसे रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन हेला उन्हें बाइफ्रोस्ट से बाहर फेंक देती है। हेला Asgard पहुंचते ही थोर के दोस्त वोलस्टाग और फेडल को मार देती है। इसका ये देखकर उसके सामने सर झुका लेता है और उसे कहता है कि मैं तो सिर्फ सफाई का काम करता हूँ। तो हेला उसे कहती है कि तुम बहुत समझदार और चालाक हो, इसीलिए उसे अपने साथ काम पर रख लेती है। वही हमें थोर को दिखाया जाता है जो सकार नाम के प्लेनेट पर जाकर गिर जाता है, जहाँ चारों तरफ सिर्फ कचरा ही कचरा मौजूद था, क्योंकि वहाँ अलग अलग दुनियाओं के वॉर्महोल खुले हुए थे, जिससे वहाँ कचरा गिरता रहता था। तभी वहाँ कुछ लुटेरे थोर को पकड़ने के लिए आ जाते हैं ताकि वो थोर को खा सके। थोर उनसे लड़ने की कोशिश करता है, लेकिन उसके पास उसका हथौड़ा नहीं था, इसीलिए उसे इलेक्ट्रिक जाल में पकड़ लेते हैं और उसे मारने लग जाते हैं। तभी वहाँ पर एक शिप आ जाता है जिसमें से एक शराबी लड़की बाहर आती है जिसका नाम वलकरी था, जो उन्हें कहती है कि ये मेरा है, लेकिन उसकी बात नहीं सुनते और उस पर अटैक करने आने लगते हैं। तो लड़की उन सभी लुटेरों को अपनी शिप की बंदूकों से मार देती है। तो और उसे जान बचाने के लिए thanks कहता है, लेकिन तभी वो थोर के गले पर एक छोटी सी इलेक्ट्रिक डिस्क फेंक देती है, जिसकी वजह से वो थोर को बेहोश कर देती है और उसे बेचने के लिए अपने साथ लेकर चली जाती है। वहीं हमें Asgard में दिखाया जाता है कि ओगुन Asgard की पूरी सेना लेकर हेला को रोकने आ जाता है। तो हेला उन्हें बताती है कि ओडिन अब नहीं रहे और मैं उनकी सबसे बड़ी बेटी हूँ, इसीलिए मैं इस राजगद्दी की असली वारिस और मौत की देवी हूँ। फिर उन्हें बताती है कि एक समय पर हम ब्रह्मांड की सबसे बड़ी शक्ति थे और हमें रोकने वाला कोई नहीं था, लेकिन ओडिन ने नौ ग्रहों के आगे कुछ सोचा ही नहीं, मगर मेरी किस्मत में सभी ग्रहों पर राज करना लिखा था और मैं उस सत्ता को फिर से हासिल करके रहूंगी, इसीलिए तुम सब मेरे सामने घुटने टेक लो और मेरी सेना में शामिल हो जाओ। लेकिन ओगुन उसकी बात नहीं मानता और उस पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है। तो हेला को इससे गुस्सा आ जाता है और अपने नेक्रोसोर्ड से एक एक करके पूरी एसगार्डियन सेना को मार देती है और स्क्रच को लेकर महल पहुंचती है, जहां स्क्रच को अपने इतिहास के बारे में बताती है कि ओडिन ने मेरी मदद से नौ ग्रह को जीत लिया था, लेकिन जब मेरा लक्ष्य उसके लक्ष्य से बड़ा हो गया तो उन्होंने मुझे कैद कर लिया, मगर उन्होंने Asgard के सिपाहियों का सम्मान किया और उन सभी की समाधि इसी महल के नीचे बनाई और वो उसे लेकर ओडिन की तिजोरी में जाती है, जहां अनंत अग्नि को रखा हुआ था और वो उस अनंत अग्नि की मदद से अपने सारे मरे हुए सिपाहियों और अपने पालतू भेड़िए फेनरिस को फिर से जिंदा कर लेती है ताकि उनकी मदद से पूरे ब्रह्मांड पर कब्जा कर सके। हेमडाल सब कुछ देख सकता था, इसीलिए उसे इस बात का पता चल जाता है और वो बाइफ्रोस्ट पर जाकर बाइफ्रोस्ट की तलवार होफन को चुरा लेता है। वहीं हेला युद्ध की तैयारी करती है और वो स्क्रच को बताती है कि मैं ओडिन की पहली जल्लाद थी और अब से तुम मेरे जल्लाद हो और वो उसे एक हथियार देती है। फिर वो सभी ग्रहों को जीतने के लिए अपनी सेना के साथ बायफ्रॉस्ट पर पहुंचती है, मगर जब वो देखती है कि वहाँ पर तलवार नहीं है तो वो बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और वो स्कर्ज को कहती है कि सभी विद्रोहियों को इकट्ठा करो और उस तलवार का पता लगाओ, क्योंकि वो तलवार ही बायफ्रॉस्ट को खोलने की चाबी है। वही हमें थोर को दिखाया जाता है जिसे वल्करी ग्रैंड मास्टर को बेचने के लिए उसके पास लेकर जाती है। ग्रैंड मास्टर सकार का रूलर होता है जो कि एक तानाशाह था जिसे खिलाड़ियों का दंगल करवाना अच्छा लगता है, इसीलिए वल्करी उसके लिए खिलाड़ियों को पकड़कर लाने का काम करती थी और इसी वजह से सभी उसे स्क्रेपर के नाम से जानते थे। ग्रैंड मास्टर जब देखता है कि थोर बहुत ताकतवर है तो उसे वल्करी से 10 करोड़ में खरीद लेता है। थोर वल्करी पर गुस्सा होता है लेकिन वो कुछ नहीं कर पाता क्योंकि उसे चेयर से बांधा गया था। तभी वहाँ थोर को लोकी दिखाई देता है जिसे देखकर वो खुश हुआ, उसे अपने पास बुलाता है और उसे खुद को छुड़वाने को कहता है। तो लोकी उसे कहता है कि मैं तुम्हें नहीं छुड़वा सकता क्योंकि जब मैं हफ्तों पहले यहाँ आया था तो मैंने बहुत मुश्किल से ग्रैंड मास्टर से दोस्ती की और उसका भरोसा जीता। जिस पर थोर उसे कहता है कि तुम अब तो पहले यहाँ कैसे आ सकते हो। तो ग्रैंड मास्टर उसे बताता है कि यहाँ सरकार पर टाइम अलग हिसाब से चलता है जिससे मेरी उम्र यहाँ बहुत कम है। फिर वो लोकी से पूछता है कि क्या तुम इसे जानते हो। तो लोकी उसे बताता है कि मेरा सौतेला भाई है। तो ग्रैंड मास्टर थोर को कहता है कि अगर तुम वापस Asgard जाना चाहते हो तो तुम्हें रिंग में मेरे चैंपियन से लड़ना होगा और अगर तुम जीत गए तो तुम्हें तुम्हारी आजादी मिल जाएगी। तो थोर मान जाता है और ग्रैंड मास्टर उसे ग्लेडिएटर क्वार्टर में डाल देता है ताकि अगले दिन थोर और उसके चैंपियन का मैच करवा सके। थोर की मुलाकात वहाँ कोर्ग और मिक से होती है। थोर कोर्ग से कहता है कि तुम क्रोनन हो मगर तुम यहाँ कैसे आए। तो कोर्ग उसे बताता है कि मैंने अपने प्लेनेट पर बगावत करने की सोची थी लेकिन उन्होंने मुझे यहाँ भेज दिया, मगर मैं इस जगह पर भी बगावत करने की कोशिश कर रहा हूँ। थोर यहाँ से निकलने की कोशिश करता है लेकिन वो जगह एक बुलबुलैया थी। कोर्ग थोर को बताता है कि ग्रैंड मास्टर के चैंपियन से कोई नहीं जीत सकता क्योंकि आज तक जो भी उससे लड़ा उसे चैंपियन ने मार दिया, इसीलिए मैं सिर्फ छोटा मोटा दंगल करता हूँ और लोगों का मन बहलाता हूँ। तो थोर उसे कहता है कि मैं उस चैंपियन से जीत कर रहूंगा और यहाँ से निकल जाऊंगा। फिर थोर उदास हुआ अपने पिता को याद कर रहा होता है, लेकिन तभी लोकी अपनी पावर से उससे मिलने आता है। वो उसे कहता है कि मैं तुम्हारी वजह से ग्रैंड मास्टर से रिश्ता नहीं बिगाड़ सकता, मगर उसे वश में किया जा सकता है, इसीलिए अगर तुम मेरे साथ ग्रैंड मास्टर की तरफ आ जाओ तो हम किसी तरह से इस जगह पर राज कर सकते हैं। लेकिन थोर उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता। तो लोकी उसे कहता है कि हम वापस नहीं जा सकते क्योंकि तुमने देखा ना कि Hela कितनी ताकतवर है और उसने तुम्हारे हैमर को भी तोड़ दिया था। लेकिन थोर उसकी बात नहीं सुनता। फिर हम देखते हैं कि थोर लड़ाई के लिए अपना हथियार चुनने जाता है, जहां थोर की नजर उस लड़की पर जाती है जो उसे पकड़कर यहाँ लाई थी। थोर देखता है कि उस लड़की के हाथ में वल्करी का निशान है। वल्करी Asgard की महिला योद्धाओं की टोली हुआ करती थी, इसीलिए थोर उसे कहता है कि Asgard खतरे में है, लेकिन वल्करी उसकी बात नहीं सुनती और वहाँ से जाने लगती है। तो थोर उसे कहता है कि लगता है तुम कोई देशद्रोही कायर हो, इसीलिए तुम मैदान छोड़कर यहाँ भाग आई। तो वल्करी उसे कहती है कि Asgard नहीं सकार है, इसीलिए तुम्हारा यहाँ से निकलना नामुमकिन है। तभी वहाँ कुछ सिपाही आकर थोर को वहाँ से ले जाते हैं और उसे लड़ाई के लिए तैयार करने लग जाते हैं। वो थोर के बाल काट देते हैं। फिर हमें दंगल के मैदान को दिखाया जाता है, जहाँ आज इस मैच को देखने के लिए बहुत से लोग आए थे। फिर मैदान में थोर को लाया जाता है, जो चैंपियन से लड़ने के लिए तैयार था। फिर चैंपियन को मैदान में लाया जाता है, जो और कोई नहीं बल्कि Hulk होता है। थोर अपने पुराने दोस्त को देखकर बहुत खुश होता है, क्योंकि उसे लगता था कि वो मर गया है और वो Hulk से बात करने लग जाता है, लेकिन उसे बैनर कहने की गलती कर देता है, जिससे Hulk गुस्सा हुआ थोर पर अटैक करता है और उसे बुरी तरीके से मारने लग जाता है। थोर Hulk को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी बात नहीं सुनता और उसे मारता रहता है। थोर को इससे अपने पिता की झलक दिखाई देती है, जिससे उसकी शक्ति काफी ज्यादा बढ़ जाती है और वो अपनी पूरी पावर से Hulk से फाइट करने लग जाता है, जिससे हमें यहाँ थोर और Hulk की बहुत ही एपिक फाइट दिखाई जाती है, जहाँ थोर Hulk को बुरी तरीके से धो रहा था। ग्रैंड मास्टर जब ये देखता है कि उसका चैंपियन हार रहा है तो थोर को इलेक्ट्रिक रिंग की मदद से बेहोश कर देता है, क्योंकि सभी लोग Hulk को बहुत पसंद करते थे। वहीं हमें Asgard में Hela के सिपाहियों को दिखाया जाता है, जो उस तलवार की तलाश कर रहे थे, इसीलिए वो कुछ लोगों के पीछे थे। लेकिन तभी हेमडाल वहां आकर सभी को बचा लेता है और उन्हें एक सुरक्षित जगह पर लेकर जाता है, जो कि Asgard के पूर्वजों का किला था, जहां उसने Asgard की आधी जनता को छिपा रखा था। वहीं थोर की जब आंख खुलती है तो Hulk के शानदार क्वार्टर में होता है, जहां Hulk नहा रहा था। थोर Hulk से पूछता है कि तुम यहाँ कैसे आए, तो Hulk उसे वो क्वीन जेट दिखाता है जिससे वो यहाँ आया था। इससे अब थोर को विश्वास हो जाता है कि वो यहाँ से निकल सकता है, इसीलिए Hulk को भी अपने साथ जाने के लिए मनाने लगता है। वो उसे कहता है कि हमें रैग्नारोक को रोकना होगा, जो कि मेरे प्लेनेट की भविष्यवाणी है, और अगर तुम मेरी Asgard जाने में मदद करोगे तो मैं तुम्हें पृथ्वी पर पहुंचा दूंगा। लेकिन Hulk पृथ्वी पर वापस नहीं जाना चाहता था, इसीलिए वो थोर को कहता है कि मैं यहीं रहूंगा। तो थोर अकेले ही वहां से निकलने लगता है, लेकिन उसके गले में इलेक्ट्रिक डिस्क लगी हुई थी, इसीलिए वहां से नहीं निकल पाता। थोर को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, इसीलिए हेमडाल को आवाज लगाता है और उसे कहता है कि मेरी मदद करो। तो हेमडाल उसे अपनी पावर से Asgard दिखाता है, जहां वो उसे बताता है कि मैं Asgard के लोगों को पूर्वजों के पुराने किले में छिपा रहा हूँ, और अगर एक बार सिपाही हम तक पहुंच गए तो हमें Asgard छोड़ना होगा, क्योंकि Hela की शक्तियां दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, इसीलिए अगर उसे रोका नहीं गया तो वो पूरे ब्रह्मांड को खत्म कर देगी। तभी थोर वापस अपनी बॉडी में आ जाता है। वो काफी परेशान होता है, इसीलिए वो यहाँ से निकलने के लिए अपने गले पर लगी इलेक्ट्रिक डिस्क को निकालने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता।
तभी Hulk उसे परेशान करने लगता है, जिससे Thor Hulk को कहता है कि तुम्हारे गुस्से की वजह से तुमसे कोई प्यार नहीं करता, जिससे Hulk उदास हो जाता है। तो Thor उसे माफी मांगता है और उसे कहता है कि तुम्हें मेरा एक काम करना होगा और उसे वलकरी को यहाँ बुलाने को कहता है, क्योंकि वलकरी Hulk की काफी अच्छी दोस्त थी। वलकरी जब वहाँ आती है तो Thor उसे बात करने की कोशिश करता है। वो उसे बताता है कि ओडिन अब नहीं रहे और मौत की देवी Hela ने Asgard पर कब्जा कर लिया है, इसीलिए मैं उसे रोक कर रहूंगा और इसके लिए मैं अपनी एक टीम बना रहा हूँ। लेकिन वो उसकी बात नहीं सुनती और वहाँ से जाने लगती है। तो Thor उसे रोककर कहता है कि तुम तो वीरांगनाओं की महान टीम का हिस्सा थी, तो तुम यहाँ कैसे आई? तो वलकरी उसे बताती है कि तुम्हारी बहन की शक्ति Asgard से है और जब उसकी शक्ति हद से ज्यादा बढ़ गई थी तो उसने महल में कत्लेआम किया और ओडिन की गद्दी छीनने की कोशिश की तो ओडिन ने उसे सजा सुनाई, मगर Hela ने भागने की कोशिश की, इसीलिए ओडिन ने वलकरी की टीम को उन्हें रोकने भेजा, लेकिन सिर्फ मैं ही जिंदा बची क्योंकि मेरी एक साथी ने मुझे बचा लिया था, इसीलिए मैं दोबारा Asgard की गद्दी के लिए अपनी जान जोखिम में नहीं डालूंगी। तो Thor उसे कहता है कि मैं राजा नहीं बनना चाहता, इसीलिए मैंने राजगद्दी ठुकरा दी, मगर मुझे अपनी जनता की फिक्र है क्योंकि वो मर रहे हैं। तो वलकरी कहती है कि सब भूल जाओ जैसे मैं भूल गई थी, मगर Thor ने उसे इन बातों में फंसाकर उससे इलेक्ट्रिक डिवाइस चुरा लिया था, इसीलिए उसे थेस कहता है और वो उस डिवाइस की मदद से उस इलेक्ट्रिक रिंग को अपने गले से निकाल लेता है और उसे अपने पॉकेट में रख लेता है। Thor वलकरी से कहता है कि मैं असली हीरो हूँ और मैं अपनी मुसीबतों से भागता नहीं, और वो खिड़की तोड़कर वहाँ से निकल जाता है। वो क्वीन जेट पर पहुँचता है और वो उसे एक्टिवेट कर लेता है क्योंकि टोनी ने उसे सभी एवेंजर के लिए बनाया था, लेकिन तभी Hulk वहाँ जाता है क्योंकि वो Thor को रोकना चाहता था, इसीलिए वो उस पुराने जेट को बर्बाद कर देता है। Thor उसे रोकने के लिए नताशा का वीडियो चला देता है क्योंकि वो जानता था कि बैनर नताशा से प्यार करता है, इसीलिए बैनर Hulk पर हावी होने लगता है, जिससे वो बैनर के रूप में आ जाता है। Thor उसे बताता है कि तुम पिछले दो सालों से Hulk के रूप में थे, जिससे Hulk ने तुम्हारी बॉडी पर कब्जा कर लिया था। बैनर इससे काफी हैरान होता है कि वो सुकोविया के बाद से Hulk था और उसे अपने पिछले दो सालों का कुछ याद नहीं है। तभी वहाँ ग्रैंड मास्टर सभी सकारवासियों को अलर्ट करता है कि Thor मेरे चैंपियन Hulk को लेकर भाग गया, इसीलिए सभी उसकी तलाश में लग जाओ। Thor बैनर को बताता है कि तुम दो सालों से ग्रैंड मास्टर के गुलाम थे। फिर वो उसे पहनने के लिए टोनी के कपड़े देता है और उसे शांत रहने को कहता है क्योंकि Thor को डर था कि अगर बैनर वापस से Hulk बन गया तो उसका बैनर बन पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। वहीं ग्रैंड मास्टर लोकी और वलकरी को अपने पास बुलाता है और ने कहता है कि Thor ने मेरे चैंपियन को गायब कर दिया है, इसीलिए तुम्हें कुछ भी करके उसे पकड़कर लाना होगा। तो दोनों वहां से निकल जाते हैं। लोकी वलकरी से कहता है कि तुम मेरे भाई का साथ क्यों दे रही हो? तो वलकरी उसे कहती है कि मैं किसी का साथ नहीं दे रही हूँ, लेकिन लोकी उसके हाथ में वेलकरी का निशान देख लेता है, इसीलिए उसे कहता है कि मैंने सुना था कि सभी वेलकरी कुत्तों की मौत मारी गई थी। इससे वलकरी को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो Thor को बेहोश कर देती है। वहीं Thor और बैनर Asgard का रास्ता ढूँढने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन तभी एक राक्षस बैनर पर अटैक करने लगता है, लेकिन तभी वलकरी वहाँ आकर उसे बचा लेती है, क्योंकि वो भी अब थोर का साथ देना चाहती थी, इसीलिए उन दोनों को लेकर अपने साथ जाती है, लेकिन उसे पता नहीं चलता कि बैनर ही Hulk है। वो थोर को कहती है कि मैंने नशे में अपने अतीत को बुलाने में बहुत साल बिताए। लेकिन अब मैं अपनों से और मुँह नहीं फेर सकती, इसीलिए अब मैं भी तुम्हारे साथ हूँ। और उन्हें लोकी दिखाती है, जिसे उसने कैद कर लिया था, लेकिन थोर को विश्वास नहीं होता, इसीलिए वो लोकी पर एक चीज़ फेंक कर चेक करता है और वो वलकरी को बताता है कि हम यहाँ से शैतानी सुरंग से निकलेंगे, जिससे हम कुछ ही घंटों में Asgard पहुँच जाएँगे। तो वलकरी उसे बताती है कि यह सुरंग टूटते न्यूट्रॉन सितारे से बनी है, इसीलिए हमें इस सुरंग को पार करने के लिए कोई मज़बूत जहाज़ ढूंढना होगा। तो लोकी उन्हें बताता है कि ग्रैंड मास्टर के पास ऐसे बहुत से जहाज़ हैं जो इस सुरंग को पार कर सकते हैं और मैं तुम्हें उन तक पहुँचा सकता हूँ, क्योंकि मेरे पास ग्रैंड मास्टर की सिक्योरिटी का कोड है और इसके बदले में तुम मुझे यहाँ से निकाल देना, क्योंकि ग्रैंड मास्टर मुझसे नाराज़ है। तो ब्रूस सभी को कहता है कि हम लोकी पर भरोसा नहीं कर सकते। तो थोर उन्हें कहता है कि मेरे पास एक आइडिया है जिससे हम यहाँ क्रांति शुरू कर सकते हैं और वलकरी को अपना प्लान बताता है, जिससे वलकरी कोर्ग और उसके सभी साथियों को आज़ाद कर देती है, जिससे वो बगावत शुरू कर देते हैं। ग्रैंड मास्टर को जब इस बात का पता चलता है कि सारे कैदी भाग गए हैं तो अपने सभी सैनिकों को उन्हें ढूँढने में लगा देता है, जिससे मौका पाकर थोर लोकी की मदद से उस चेम्बर तक पहुँच जाता है, जहाँ सारे जहाज़ रखे हुए थे। लोकी थोर को ग्रैंड मास्टर का प्राइवेट जहाज़ कोमोरार दिखाता है, जो बहुत ताकतवर शिप था, लेकिन तभी लोकी थोर को धोखा देता है और अलर्ट अलार्म बजाने लगता है। लेकिन थोर को पता था कि लोकी उसे धोखे से पकड़कर ग्रैंड मास्टर के हवाले करने की कोशिश करेगा, इसीलिए उसने लोकी के पीछे इलेक्ट्रिक डिस्क लगा दी थी और वो लोकी के अलार्म बजाने से पहले उसे एक्टिवेट कर देता है, जिससे लोकी को शौक लगने की वजह से वो नीचे गिर जाता है। थोर उसे कहता है कि तुम हमेशा शरारतों के देवी रहोगे, मगर तुम उससे भी ज़्यादा कुछ बन सकते थे। और वो इलेक्ट्रिक रिमोट को दूर फेंक कर वहाँ से जहाज़ लेकर निकल जाता है। ग्रैंड मास्टर को जब इस बात का पता चलता है तो अपने सभी सैनिकों को थोर को पकड़ने के लिए उसके पीछे लगा देता है, लेकिन वलकरी उसकी मदद करती है और वो बैनर को थोर के पास पहुंचाकर खुद सभी शिप को डिस्ट्रॉय करने लग जाती है। ये देखकर थोर भी उसकी मदद करने जाता है और वो दोनों मिलकर उनके पीछे आ रहे सभी शिप को डिस्ट्रॉय कर देते हैं और वापस से कोमोरार जहाज़ पर आ जाते हैं और शैतानी सुरंग से Asgard की तरफ़ बढ़ने लगते हैं। वहीं कोर्ग सभी कैदियों को छुड़वाकर उस चेम्बर में पहुँच जाता है जहाँ एक बहुत बड़ा जहाज़ रखा हुआ था। तभी वहाँ कोर्ग को इलेक्ट्रिक रिमोट दिखाई देता है, इसीलिए उसे ऑफ़ कर देता है और लोकी को भी अपने साथ चलने को कहता है। लोकी देखता है कि वो सभी बेवकूफ़ हैं, इसीलिए वो उन सभी को कहता है कि तुम्हें एक बेहतर लीडर की ज़रूरत है और वो सभी एक बहुत बड़ा जहाज़ लेकर वहाँ से निकलने लग जाते हैं। वहीं हमें Asgard में दिखाया जाता है कि एला ने बाईफ्रॉस्ट की तलवार को ढूँढने के लिए सभी बचे हुए Asgard वासियों को इकट्ठा कर लिया था और वो उन सभी में से एक लेडी को अपने जल्लाद स्कर्ज के हाथों मरवाने लगती है, लेकिन तभी एक आदमी उन्हें रोक लेता है और बताता है कि मैं जानता हूँ कि तलवार कहाँ है और वो हेला को पुराने किले की तरफ़ लेकर जाता है, जहाँ हेला किले के गेट को तोड़ने लग जाती है। लेकिन एमडाल को इस बात का पहले ही पता चल गया था, इसीलिए वो सभी लोगों को दूसरे रास्ते से वहाँ से निकालने लग जाता है। वहीं थोर और उसके दोस्त शैतानी सुरंग को पार करके Asgard पहुँच जाते हैं, जहाँ उन्हें शिप के डिटेक्टर से पता चल जाता है कि हेला पूर्वजों के पुराने महल के बाहर पहुँच गई है। इसीलिए थोर वलकरी को कहता है कि तुम मुझे महल छोड़ दो, जिससे मैं हेला का ध्यान भटकाऊँगा और तुम सभी Asgard के लोगों को बचाकर बाइफ्रॉस्ट से यहाँ से निकल जाना। तो वलकरी उसकी बात मान लेती है और उसे महल में छोड़ देती है, जहाँ तो सिंहासन पर बैठकर अपने पिता के हथियार गुंगनीर की आवाज़ से हेला को वहाँ बुलाने लग जाता है, जिससे हेला महल पहुँच जाती है, जहाँ थोर को कहती है कि पिताजी और मैंने साथ में बहुत से ग्रह जीते थे, जिससे हमने सभी जगह खून की नदियाँ बहा दी थी, लेकिन फिर जब तुम पैदा हुए तो उन्होंने अपना इरादा बदल दिया और दयालु राजा बनने का फैसला किया ताकि वो अमन कायम कर सके, लेकिन अब पिताजी नहीं रहे, इसीलिए मैं वो सब हासिल करूँगी जो मुझसे छीन लिया गया था। फिर वो थोर पर अटैक करने लगती है, जिससे उन दोनों के बीच लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। वहीं एमडाल Asgard के सभी लोगों को लेकर बाइफ्रॉस्ट की तरफ़ बढ़ने लगता है ताकि उन्हें यहाँ से निकाल सके, लेकिन तभी उन्हें हेला के सिपाही और फेनरिस दोनों तरफ़ से घेर लेते हैं। ये देखकर वलकरी फेनरिस पर अटैक करने लगती है, लेकिन उस पर गोलियों का कोई असर नहीं होता और फेनरिस सभी लोगों को मारने के लिए आगे बढ़ने लगता है। ये देखकर बैनर नीचे कूद जाता है और Hulk में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। ये देखकर वलकरी भी हैरान होती है कि ब्रूस ही Hulk था। Hulk फेनरिस से फाइट करने लगता है, लेकिन हेला के सैनिक वहाँ से पूरी Asgard की जनता पर भारी पड़ रहे थे, लेकिन तभी वहाँ लोकी सभी कैदियों को लेकर पहुँच जाता है और सभी Asgard वासियों को जहाज़ पर चढ़ाने लग जाता है ताकि उन्हें सेफली वहाँ से बाहर निकाल सके। वहीं हेला थोर को बहुत मारती है और उसकी एक आंख फोड़ देती है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ताकतवर थी। वो थोर को बाहर का नज़ारा दिखाती है और उसे कहती है कि चाहे कुछ भी हो जाए, मैं तलवार हासिल करके रहूँगी और सभी को खत्म कर दूँगी। और वो थोर को मारने लगती है, जिससे थोर अपने डेड के पास पहुँच जाता है। वो उन्हें कहता है कि एला बहुत ज़्यादा ताकतवर है और मैं हथौड़े के बिना कुछ भी नहीं हूँ। तो ओडिन उसे कहते हैं कि मैंने तुम्हें वो हथौड़ा तुम्हारी शक्ति को काबू करने और उसे बढ़ाने के लिए दिया था और तुम हथौड़े के देवता नहीं हो, तुम गॉड ऑफ़ थंडर हो। तो थोर उन्हें कहता है कि अब बहुत देर हो चुकी है, हेला ने Asgard को हथिया लिया है। तो ओडिन उसे कहते हैं कि Asgard कोई जगह नहीं है और यहाँ इस जगह पर भी Asgard बस सकता है, क्योंकि Asgard वहीं बसेगा जहाँ हमारे लोग रहेंगे। तो थोर भी उनकी बात समझ जाता है और वो अपनी थंडर पावर से हेला पर अटैक करने लगता है, जिससे हेला दूर गिर जाती है। ये देखकर सभी बहुत खुश होते हैं और थोर अपने सभी दोस्तों के साथ मिलकर हेला के सैनिकों को मारने लग जाते हैं। ये देखकर काफी डर जाता है, इसीलिए वो भी भेष बदल कर Asgard की जनता के साथ शिप में छिप जाता है। वहीं Hulk भी फेनरिस से लड़ रहा होता है और वो फेनरिस को झरने से नीचे गिरा देता है। थोर भी हेला के सभी सिपाहियों को मार देता है, मगर तभी हेला वहाँ आने लग जाती है। ये देखकर वल्करी थोर और लोकी को कहती है कि हमें उसे रोकना होगा जब तक कि सभी यहाँ से निकल नहीं जाते। तो थोर उसे कहता है कि इससे कुछ नहीं होगा, क्योंकि जब तक हेला Asgard में रहेगी उसकी शक्ति बढ़ती जाएगी और वो कुछ भी करके हमें ढूंढ लेगी, इसीलिए हमें उसे खत्म करने के लिए रैग्नारोक भविष्यवाणी को पूरा करना होगा। और वो लोकी को बताता है कि सर्टर का मुकुट तिजोरी में रखा हुआ है, इसीलिए तुम्हें उसे अनंत अग्नि में मिलाना होगा, जिससे सर्टर विशाल रूप में हेला और Asgard को बर्बाद कर देगा। तो लोकी को आइडिया अच्छा लगता है और वो तिजोरी की तरफ निकल जाता है। हेला थोर और वल्करी पर अटैक करने लगती है, लेकिन वो दोनों बहुत बहादुरी से उनका सामना करते हैं और हेमडाल शिप को लेकर वहां से निकलने लग जाता है। लेकिन हेला अपनी पावर से उस शिप को रोक लेती है, जिससे उसके सैनिक शिप पर चढ़ने लग जाते हैं। यह देखकर स्कर्ज को भी बहुत बुरा लगता है और वो समझ जाता है कि उसके पास यही मौका है जिससे वो खुद को साबित कर सकता है। इसीलिए वो सभी लोगों को बचाने के लिए हेला के सिपाहियों को अपनी गन से खत्म करने लगता है, जिससे वो शिप हेला की केस से छूट जाता है और सभी सेफली बचकर वहां से निकल जाते हैं। लेकिन हेला स्कर्ज को मार देती है। वहीं लोकी महल में पहुंचकर सर्टर के मुकुट को अनंत अग्नि में रख देता है, लेकिन वो निकलने से पहले टेसेरेक्ट को अपने पास रख लेता है। अनंत अग्नि की वजह से सर्टर का पुनर्जन्म होने लग जाता है और उसका बहुत विशाल रूप हो जाता है। यह देखकर हेला बहुत डर जाती है तो थोर और वल्करी मिलकर उसे ब्रिज से नीचे गिरा देते हैं, लेकिन Hulk बहुत बुद्धू होता है, इसीलिए वो सर्टर से लड़ने चला जाता है, मगर सर्टर उसे दूर फेंक देता है। थोर Hulk को समझाता है कि हमें यहाँ से निकलना होगा, तो Hulk उसकी बात मान लेता है और उन दोनों को लेकर शिप पर पहुंच जाता है। वहीं हेला सर्टर पर हमला करने लगती है, लेकिन सर्टर को कुछ नहीं होता और वो हेला के साथ साथ पूरे Asgard को तबाह कर देता है। Asgard को तबाह होते देख थोर को बहुत बुरा लगता है, तो हेमडाल उसे कहता है कि तुमने हम सभी की जान बचाई और Asgard वहीं बसेगा जहां हमारे लोग होंगे। तो थोर खुश होता है और अब वो अपने पिता की तरह एक आई पैच पहन लेता है। तभी लोकी भी वहां जाता है तो थोर उसे कहता है कि तुम इतने भी बुरे नहीं हो। और अब थोर Asgard के राजा के रूप में खुद को स्वीकार करता है और वो सभी पृथ्वी की तरफ निकल जाते हैं और यहीं पर ये मूवी एंड हो जाती है। फिर हमें इस मूवी के मिड क्रेडिट सीन को दिखाया जाता है, जहां लोकी थोर से पूछता है कि मैंने न्यूयॉर्क पर जो हमला किया था क्या उसके बाद मेरा पृथ्वी पर स्वागत किया जाएगा। तो थोर उसे विश्वास दिलाता है कि सब कुछ ठीक होगा, लेकिन तभी वहाँ थेनोस का बहुत बड़ा शिप उनके सामने आकर रुक जाता है और यहीं पर इस मूवी की एंडिंग हो जाती है।